Hello guys and welcome to my YouTube channel technical friend. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने Oppo A16k के फ़ोन में इंटरनेट स्पीड को कैसे बढ़ाएंगे। अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट एकदम स्लो चल रहा है तो मैं आज की वीडियो में बताऊँगा इंटरनेट को आप फास्ट कैसे कर सकते हैं। कोई भी एप्लीकेशन चालू करेंगे वो बहुत ही फास्ट चलेगा। कुछ बेसिक सेटिंग होती हैं। सबसे पहले वीडियो को लाइक करना, अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना है। यहाँ पे SIM card and mobile data का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको अपना मोबाइल डाटा ऑन कर लेना है और जो भी सिम है, सिम 1 है, सिम 2 है, उस पर क्लिक करना है। सिम 1 पर हमने क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे डाटा रोमिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, आप इसको ऑन कर लीजिए और उसके जस्ट नीचे ओल्ड कॉल का ऑप्शन दिखाई देगा, ओल्ड कॉल के ऑप्शन को ऑन कर लीजिए। इसके जस्ट नीचे आप लोग देखेंगे परफेक्ट नेटवर्क टाइप का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं 3G set है। अगर आपके फ़ोन में भी 3G है तो इसको 4G कर लीजिए, अगर 4G है तो उसको ऐसे ही रहने देंगे। तो यहाँ से 3G है, 4G पर क्लिक करके 4G कर देते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे ऐसा कुछ इंटरफेस। अब यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन है, एक्सेस पॉइंट नेम के ऑप्शन पर क्लिक करके जो सिम है उस सिम पर आप लोगों को क्लिक करना। हमारा वोडाफोन, हम तो वोडाफोन पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ से बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं मोबाइल डाटा हमारे फ़ोन में आने है, आपके फ़ोन भी आना चाहिए। अब इसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, आप लोगों को डाटा यूजेज का ऑप्शन दिखाई देगा, डाटा यूजेज के ऑप्शन पर क्लिक करना है। डाटा यूजेज के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिलता है। अगर डाटा यूजेज देखना चाहते हैं तो मोबाइल डाटा यूजेज पर क्लिक करके आप लोग डाटा यूजेज देख सकते हैं और उसके जस्ट नीचे है मोबाइल डाटा लिमिट का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। जैसे मोबाइल डाटा लिमिट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं सेट मंथली डाटा लिमिट है। आप इसको यहाँ से ऑन किए हैं तो इसको यहाँ से ऑफ कर लीजिएगा। इसको ऑफ करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे नीचे देखेंगे डाटा सेवर का ऑप्शन है, डाटा सेविंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये यहाँ से ऑन है, आप इसको ऑफ कर दीजिए। ओके गाइस, यहाँ पे ये आपके फ़ोन में डाटा सेव करता है जिससे कि एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा फास्ट नहीं चलते हैं। इसको आप यहाँ से ऑफ कर लीजिए। इसके बाद सबसे नीचे देखेंगे डुअल चैनल एक्सेलरेशन का ऑप्शन आप लोगों को मिल जाता है। सिंपली आप लोगों को डुअल चैनल एक्सेलरेशन का ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं और सबसे ऊपर आप लोगों को ये ऑप्शन ऑन कर लेना है। जैसे इस ऑप्शन को आप लोग अपने फ़ोन में ऑन कर लेते हैं तो जितने भी एप्लीकेशन आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देते हैं उन एप्लीकेशन को आप लोग प्ले करते हैं तो इनमें जो काफ़ी ज़्यादा इंटरनेट स्पीड डबल हो जाती है। यहाँ पे डुअल चैनल एक्सेलरेशन उसी एप्लीकेशन को सपोर्ट करेगा जितने एप्लीकेशन आप लोगों को यहाँ पे दिखाई देंगे। और जितने भी एप्लीकेशन आप लोगों को यहाँ पे दिखाई देंगे अगर डुअल चैनल एक्सेलरेशन का ऑप्शन को ऑन कर देते हैं और इन एप्लीकेशन को आप यूज करते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट आपके फ़ोन में चलेंगे। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रही होगी और काफ़ी ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल भी रही होगी। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ लाइक करिए।